हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ प्रभा आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज में बैगन की कलोंजी की रेश्पी सेयर करने जा रही हूँ आई होप आप लोग को बहुत पसंद आएगा पसंद आये तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए बैंगल की कलोंजी बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग बैगन के किनारों को इस तरह चाकू के सहता से निकाल लेंगी यह दे इसी तरह से सारे बैगन को हम लोग साफ कर लेंगे और उसी तरह से आलो को भी आलो बच्चे के खाने के लिए डालते हैं एक दो आलो भी डाल देंगे तो उसको भी इस तरह गोल गोल स्लाइस कर लेंगे आप चाहे तो चिटके उतार के करें या पिर आसे में चलिए का मसाल त्यार करते हैं उसके लिए मैंने पैन चड़ा दिया है उसमें करीब 6 साथ सुखी लाल मिर्च डाल दी है उसे तुराल का फ्राइ कर लेंगे उसके बाद आधा चोटा चम्मा चमले उसमें मेथी डालेंगे मेथी को डाल कर थोड़ा भूल लेंगे अब एक टीय स्पून हम लोग धनिया डाल देंगे खड़ा धनिया का बीच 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 और डाल कर भूने लिए अलोग हिरे अब उसमें एक चमच एक टीए स्फून एक से टीए स्पून हम लोग साउफ डाल देंगे और शॉफ्ट डाल कर भी इसे भूनेंगे उसमें जुले का फ्लेम लू रहेगा हाई मेडियम प्रम लोग भूलेंगे तो हमारा मसाला जल जाएगा इसलिए घाल मेडियम पर हम लोग दीरे दीरे इसे भून लेंगे इसके हलके सुगंद आने तक हम लोग मसाले को भूनेंगे देखिए हमारा मसाला भून गया है अब हम लोग चुले के फ्लेम को बंद कर देंगे अब उसमें एक चमच जीरा डालेंगे और जीरा डाल कर भी हम लोग भून लेंगे अभी तावा हम लोग का पैन गरम है उसमें जीरा हलका रोष्ट हो जाएगा अब हम लोग करेब दो टी स्पून के करीब तू टी स्पून के करेब सर्सों के दाने को डाल देंगे लोग चुले को फ्लेम को इस वक्त बंद किये रहेंगे और करीब आधा छोटा चमच जबाएं और उससे भी थोड़ा सा आधा छोटा से करीब ओन फोर चोटा चमच कलाउंजी लेंगे और उसे भून लेंगे हमें इने हलका सेखना है वस मसाले ठंड़ हो जाने पर मिक्सी में मैंने उसे पीस लिया मसाले की कंसेंटेंसी दर दरा ही रहेगी हम उसे मोटा ही पीसेंगे अब उसमें एक चमच हल्दी पाउडर और एक चमच अंचुर पाउडर और मसाले की क्वांटिटी की साफस में नमक डाल देंगे इसमें अब हम लग थोड़ी से तेल करेंगे एक च्छोटा चमच चाय चमच के कड़ी तेल आइड करेंगे और मसाले को मिक्स कर लेंगे अची तरहसे अब हम लोग करेब एक चोटा मच चमच ची तरह maintained मिक्सुर में अगर बैगन को बीच से काट करें किषै की नहीं उसके इसी कटिंग में हम लुग मसाले को डाल देंगे यह दिखिए बिल्कुल इस तरह से इस तरह से हम लोग कटिंग करके अम लोग मसाले को डाल देंगे अगर लंबी वाली हम लोग के तरफ सफेद बिहार में सफेद बैगन मिलती है छोटी-चोटी कलाउजी उसमें बहुत अच्छे से हो जाता है यहां पर यह चोटी वाली बै दिया है तो फ्राइपें गर्म से देल हमारा गर्म हो गया है अब लोग उसमें एक चोटा चमच प्रेव एक चोधा है चमच हम लोग उसमें मेति का दाना और दो खड़ी लाल मुष्च्छे टाल देंगे इसे डाल पे अम लोग इसे बोनेंगे थोरी देंगे आ इफ़्ीं मासाले त्यारे डाले वाइगन का टाल देंगे शाइज और भूल जाता है अगर है वैकन के मासाले डाल डाल देते हैं सब्सक्रась अब तरीका है मसाला डालने का बैगन के अंदर अब इस तो से अब कटे हुए आलू को इसके अब डाल देंगे अब इसके उपर जो हम लोगने मसाला पीसा था करोंजी का उसके उपर डाल देंगे आलू के पर और इसे अची तरह से हम लोगं चला लेंगे आलू इंदर अब अरण तरह से गल जाए इसलिए का उन्टीटि कीशाब से हम लोग थोरी सी नमक उपर से डाल देंगे क्योंकि मसाले में हम लोग ने कि हमें ऑल्लेटी पहले से नमक टाला है इसलिए थोरा अधी पॉरडर डाल देंगे कलर के लिए थोड़ी से लाल मिर्च भी हम लोग टालेंगे और तो जो मसाला हम लोग ने कलॉंजी का तियार किया हो भी एक चमच वपर से डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे अब लोग यह बहुत ही जल्दी तेयार हो जाता है अब इसे डाग कर पकने के लिए रख देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे आलू के पकने तक मारा कलॉंजी लवक पक चुका है अब इसमें मैं थोड़ा सा हिंग मिला दिया मसाले में मैं हिंग नहीं मिलाई थी इसलिए इसके उपर से हिंग डाल दिया अब इसे मैं चला लूंगी अच्छी कर से चला लेंगे आप मसाले जब भी तियार करें तो तेल हल्दी नमक और परफेक्ट मसाला तियार रपता है इस मसाले से हम लोग बहुत सारी रेज भी तियार कर सकते हैं यह बहुत ही चटपटा मसाला इसे आप इसकर डबे में स्टोड़ करके रख सकते हैं अगर आपको लगता है कि वैगन हमारा भी नहीं पका है तो हम लोग क्या करेंगे कि पै बैगन हमारा चीतर से पक जाएगा कोई कोई बैगन जल्दी पकता है कोई टाइम लेता है यह देखिए इस तरह से हमारा बैगन पक के तियार हो गया है बहुत ही चटपटा और स्वाधिश्ट बैगन बनाए बैगन का क्लाजी सर्प करने के तियार है इसे पूरी पराठे रोटी के साथ आप साथ कर सकते हैं या चावल के साथ आई होप आपको मेरी रेस्पी जरूर पसंद आई होगी पसंद आई तो लाइक करें कमेंट्स करें सब्सक्राइब करें या दोस्तों के साथ इसकी रेस्पी को सेर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स अंग और चोगिकार, इस 评 है from English